तो दोस्तो अगर आप एक नेवटो पर हैं अगर आप भी अपने यूटोब वीडियो में कोपीराट क्लेम वाला वीडियो से आप लोग कोपीराट क्लेम हटाना चाते हैं तो आज के वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही भेतरिन होने वाला है कि का आज में बताने जा रहा आप लोग कैसे YouTube वीडियो में आप लोग copyright claim वाला वीडियो से copyright claim हाटा सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और हाँ दोस्तो और एक बात मेरी चैनल पर giveaway competition चलगा है अगर आप भी giveaway competition में भाग लेना चाहते हैं तो फड़ावर से मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजएगा तो दोस्तो वीडियो को लाम बना करते हुए नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है पल्लब आप देख रहे हैं तेकनिकल पल्लब तो चले शुरू करते हैं तो दोस्तो आज मैं आप लोगों को बतने जा रहा हूँ अगर आपके यूटूब चैनल पर पोई भी वीडियो में कोपरेट क्लेम आ जाए तो आप कैसे हता सकते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो आप लोगों को अपने मोबल पर गूगल को मोपन करना होगा इसका वाद तोस्ता अगर आपके मोबल पर डेक्टॉप साइट और नहीं है तो यहां पर उपर में दिखे त्रीडॉट दिया हुआ है आप लोगों को यहां पर क्लिक करके डेक्ट सब्सक्राइए लिए लेकर जाएगा ने रहा है को धो दोसरे यहां पर देखे लेका और यहां पर देखेंगे वाविडियो । आप लोगों के सामने आ गया है तो यहां पर देखें एक विडिव का पीड़ी है, सिंपल से यहां पर क्लिक कर दाना होगा, जैसे आप क्लिक करेंगे यहां पर जीतने सारे विडियो से वो सब यहां पर Like it दोस्ते यहां पर दिखें फिल्टार है, जैसे हैं आफ फिल्टर में क्लिक करेंगे, यहां पर देखें copyright claim, age restriction और भी बहुत सार यहां पर है, आप लोग को copyright claim में क्लिक करते होगा, अगर आपके YouTube वीडियो में कोई भी copyright है तो यहां पर दिखाएगा कौन सा वीडियो में copy that claim है तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर click करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए check are running on your edited video आप लोग को see detail में click कर दना होगा जैसे आप click करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए copyright claim होने से आपके चैनल पर कोई भी effect नहीं होने वाला है यहाँ पर देखिए channel impact not affected visibility public है यहाँ पर देखिए आपके monetization में यह copyright claim जरूर होगा तो यहाँ पर देखिए invisible है अभी monetization पर तो दोस्ति यहाँ पर देखिए यहाँ पर indicate कर रहा है कि 2.22 से लेकर 4.34 जगा तक यह copyright claim है अगर आप इसमें कोई भी sound trim करना चाहते हैं या replace कोई भी song लगाना चाहते हैं तो इसमें आप लगा भी सकते हैं तो चली यहाँ पर मैं इस sound को mute कर देता हूं देखिए इस जगा से लेकर इस जगा तक यह sound mute रहेगा तो यहाँ पर दो option आ गया है एक तो mute all sound when song plays तो दोस्तों देखिए mute song only मुझे पुरा song नहीं mute करना है सिर्फ इस जगा को ही mute करना है तो चली यहाँ पर मैं mute song only में क्लिक करके यहाँ पर देखिए cancel और continue है आप लोग को continue में क्लिक कर दन होगा तो यहाँ पर जैसे आप अपने यूटुब वीडियो समें copyright claim बाला विडियो यहाँ पर copyright claim हटा सकते हैं तो आप ऐसे ही अपने YouTube वीडियो में copyright claim वाला वीडियो से आप लोग copyright claim हटा सकते हैं जी हाँ दोस्तों तो दोस्ता अगर वीडियो का चले गए तो like, comment और subscribe करना मत भुलेगा क्यों कर दोस्तों ऐसा है वीडियो आप लोग के लिए लात रहता हूं और हाँ दोस्तों और एक बात मेरी चैनल पर giveaway recommendation चल रहा है अगर आप भी giveaway recommendation में भाग लेना चाते हैं तो फड़ा फड़ से मेरी चैनल को subscribe जरू कर लेजेगा साथी जाथ में आप लोगों को like, comment और share भी जरू करना होगा तब तक लिए आप लोग घर पे रहिए और शुरक्षित रहिए जय ही बंदय मातरम भारत माता की जय